दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एजुकेशन इंडिया चैनल पर एक बार फिर से। तो आइए बात करते हैं ताज़ा मौसम अपडेट की। आपको बता दें कि देश के तमाम राज्यों में मानसून पूरी तरह से सक्रिय है। कई राज्यों में भारी बारिश का सिलसिला जारी है तो कुछ राज्यों में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिल रही है। अगले 24 घंटों में देश के तमाम राज्यों में कैसा रहने वाला है मौसम और किन किन राज्यों में होगी बारिश, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। आप बस हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहेगा, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी ताज़ा मौसम की जानकारी मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और बताते हैं आपको ताज़ा मौसम अपडेट। तो दोस्तों, सबसे पहले राजस्थान के मौसम की बात की जाए तो डेढ़ महीने बाद मानसून सक्रिय हो रहा है। सावन निकलने के बाद भादो मेहरबान हो रहा है। एक और जहां राजधानी में लगातार बारिश का दौर जारी है, वहीं बीसलपुर बांध से खुशखबरी आई है। आपको बता दें कि जयपुर शहर में सोमवार को जमकर बारिश का दौर चला। शाम साढ़े पाँच बजे से बारिश हुई, करीब डेढ़ घंटे लगातार बारिश हुई, जिससे आधा घंटे तक जोरदार पानी बरसा। शहर में Parkota, Amer, Delhi road, Tonk road, Vaishali Nagar, Ajmer road, Malviya Nagar और जगतपुरा में जोरदार बारिश हुई है। हालात यह रहे कि शहर की सड़कें लबालब हो गई और नालों से लेकर अंडरपास और सड़कों पर जल भराव हो गया है। डेढ़ घंटे में दो इंच पानी बरसा है। जल भराव होने के कारण वाहनों की गति धीमी हो गई, वहीं जाम के हालात रहे। हालांकि बारिश का दौर सात बजे खत्म हो गया, उसके बाद बूंदाबांदी का दौर चला, लेकिन सड़कों पर सप्ताह का पहला दिन होने के कारण यातायात का दबाव ज़्यादा था। करीब एक घंटे यानी आठ बजे तक सड़कों पर जाम की स्थिति बनी रही। मौसम विभाग ने आने वाले पाँच दिनों तक जयपुर में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। भारतीय मौसम विभाग आईएमडी की माने तो प्रदेश में अभी मानसून पाँच दिन और सक्रिय रहने की उम्मीद है। अगले पाँच दिन के दौरान अजमेर, अलवर, जयपुर, झुंझुनू, सीकर, सवाई माधोपुर, नागौर, टोंक, पाली, बीकानेर, जोधपुर जिलों में कई जगहों पर अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। इन जिलों में कुछ हिस्सों में भारी बारिश भी हो सकती है। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया है कि प्रदेश में बारिश के लिए अच्छी स्थितियां बनी हैं, लिहाजा शेखावाटी सहित प्रदेश में आगामी पाँच दिनों तक लगातार बारिश के कई दौर चलने की संभावना है। आगे madhya pradesh राज्य के मौसम की बात करें तो पूरे madhya pradesh में एक बार फिर से बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। मौसम विभाग का कहना है कि प्रदेश के तीन जिलों में भारी और 20 जिलों में बारिश की संभावना जताई है। वहीं बात करें राजधानी की तो यहाँ पर बादल तो छा रहे हैं लेकिन बरस नहीं रहे हैं। प्रदेश के 22 जिले ऐसे हैं जहाँ अब तक सामान्य बारिश भी नहीं हो पाई है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले 24 घंटों में मध्य प्रदेश के 18 जिलों जबलपुर, नरसिंहपुर, मंदसौर, नीमच, गुना, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, दमोह, सागर, छतरपुर, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, होशंगाबाद, आगर, अशोकनगर और टीकमगढ़ में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। राजधानी भोपाल में बीते कई घंटों से हवाएँ चलने से लोगों को उमस और गर्मी से राहत मिली है, लेकिन बादलों में नमी न होने से तेज बारिश नहीं हो पा रही है। हालाँकि बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र का असर अब मध्य प्रदेश पर दिखाई दे सकता है। पूरी मध्य प्रदेश में मानसून सक्रिय है तथा पश्चिमी मध्य प्रदेश में मानसून सामान्य रहा। होशंगाबाद, इंदौर, रीवा, शहडोल, सागर एवं जबलपुर संभागों के कई जिलों में अधिकांश स्थानों पर तथा बाकी संभागों के जिलों में कुछ स्थानों पर बारिश दर्ज की गई है। पिछले 24 घंटों के दौरान मौसम विभाग ने जबलपुर में 101.4 मिलीमीटर, बैतूल में 5.1, दमोह में 30, उमरिया में 28, रतलाम में 23, रीवा में 9, खजुराहो में 7.8, मंडला में 5, नौगांव में 4, इंदौर में 2.8, धार में 2, सागर में 1 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। अब दोस्तों uttar pradesh राज्य के मौसम की बात करें तो यूपी के कई स्थानों पर भारी बारिश को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। 11 और 12 अगस्त को जमकर बरसेंगे लगभग सभी जिलों में बदरा। राजधानी समेत uttar pradesh के कई जिलों में बादल छाए हुए हैं और मौसम विभाग का कहना है कि 11 और 12 अगस्त को uttar pradesh के सभी जिलों में बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। पश्चिमी uttar pradesh के बुंदेलखंड में अपेक्षाकृत तो कम बारिश होगी, लेकिन वेस्ट यूपी के कुछ स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक लखनऊ, लखीमपुर खीरी, पीलीभीत, बरेली और सहारनपुर सहित कुछ स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। बादलों की आवाजाही से सुबह से ही धूप छांव की स्थिति बनी है, जिसके चलते लोगों को उमस का सामना करना पड़ा। हालाँकि सुबह से चल रही हवाओं ने लोगों को काफ़ी हद तक उमस से राहत दी है। मौसम विभाग के मुताबिक 11 और 12 अगस्त को पूरे प्रदेश में जमकर बारिश होगी, जिसके चलते यूपी में दो दिनों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। इन दो दिनों में तेज हवाओं के साथ कहीं-कहीं बिजली भी गिरने की संभावना जताई जा रही है। आपको बता दें कि uttar pradesh के गोरखपुर सहित 20 जिलों में बाढ़ का कहर है। भारी बारिश और बांधों से छोड़े गए पानी के चलते यूपी के 20 जिलों के 800 से ज़्यादा गांव बाढ़ की चपेट में हैं और जबकि चार सौ बयासी गांवों का संपर्क दूसरे इलाकों से पूरी तरह से कट गया है। राहत आयुक्त कार्यालय की रिपोर्ट के मुताबिक यूपी के अंबेडकर नगर, अयोध्या, आजमगढ़, बहराइच, बलरामपुर, बाराबंकी, पीलीभीत, सीतापुर, गोरखपुर, कुशीनगर और महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, मऊ, संत कबीर नगर, आजमगढ़ व बलिया जिले में बाढ़ से काफ़ी प्रभावित हैं।
सूबे की नदियाँ उफान पर चल रही हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अभी भी लखीमपुर खीरी के पलियाकला में शारदा, गोरखपुर के बर्डघाट में राप्ती और घाघरा, बाराबंकी, ग्लिन ब्रिज, अयोध्या व बलिया के तुर्तीपार में खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। सरकार की ओर से बाढ़ राहत का काम तेज कर दिया गया है। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और पीएससी को राहत और बचाव के काम में लगाया गया है। मुख्यमंत्री ने ड्रोन के जरिए बाढ़ की स्थिति की निगरानी के निर्देश दिए हैं। हालाँकि सरकार का दावा है कि स्थिति बेकाबू नहीं है और बाढ़ प्रभावित लोगों की मदद की जा रही है। हालाँकि मौसम विभाग की ओर से अगले बारिश की संभावना जताई जा रही है। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर बलिया में बाढ़ का जायजा लेने निकले योगी सरकार के कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर ने जिले के छतरवारा में कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। इस दौरान मंत्री ने दावा किया कि प्राकृतिक आपदा को रोका नहीं जा सकता है, बल्कि उससे बचाव के लिए प्रबंधन करना पड़ता है, जो सरकार कर रही है। आजमगढ़ मऊ में बंधे टूटे तो उनकी तत्काल मरम्मत करवाई जाएगी। बाढ़ पीड़ितों की हर संभव मदद की जा रही है। उन्होंने कहा कि बाढ़ हर साल आती है, बाढ़ से दुर्दशा झेलनी पड़ती है। इस बार अभी तक पिछले वर्षों की अपेक्षा में दो गुना से अधिक पानी छोड़ा गया है। जैसे ही बांध को टूटने की सूचना मिली, मुख्यमंत्री ने जिला प्रशासन को तत्काल कार्रवाई के निर्देश दे दिए हैं। हम लोगों को भी यहाँ भेजा गया है। सरकार और प्रशासन ने मिलकर तत्काल समस्या का समाधान किया है। अब इससे ज़्यादा संवेदनशीलता क्या हो सकती है। उन्होंने कहा कि uttar pradesh में बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में पीड़ितों की हर संभव मदद की जा रही है। लोगों को भोजन पैकेट, राशन, केरोसिन, दवाई आदि उपलब्ध करवाई जा रही है। अब दोस्तों haryana और दिल्ली की बात करें तो haryana में सोमवार को कई जिलों में झमाझम बारिश हुई है। वहीं दिल्ली एनसीआर में भी मौसम का मिजाज बदल गया है। दिल्ली और फरीदाबाद के कई इलाकों में बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार haryana में अगले तीन दिनों तक बारिश के आसार बने रहेंगे। पिछले कुछ दिनों से हिसार में बारिश होने से लोगों को उमस व गर्मी से बेहाल हो रहे थे। शनिवार को दिन भर लोग गर्मी से जूझते रहे। रविवार देर रात अचानक मौसम का मिजाज बदला और प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई। रविवार को भी बारिश से अधिकतम तापमान में गिरावट देखने को मिली है। मौसम विभाग के अनुसार अगले दो से तीन दिनों तक ऐसी ही स्थिति रहेगी। haryana में अरब सागर की तरफ से आ रही नमीयुक्त हवाएं haryana में आकर बारिश कर रही हैं। इससे उमस भी बढ़ सकती है, तो उमस बढ़ने पर बारिश के आसार भी बनते रहेंगे। बता दें कि इन दिनों तेज धूप न होने के कारण गर्मी और उमस के कारण लोगों का बुरा हाल है।
अब दोस्तों बिहार राज्य की बात करें तो मौसम विभाग का कहना है कि सोमवार की देर रात से मंगलवार दोपहर तक बिहार के दक्षिण से होते हुए उत्तर की तरफ़ ट्रफ लाइन गुजर रही है। यह पंजाब, दिल्ली, ओडिशा होते हुए बंगाल की खाड़ी तक बढ़ेगा। इसके साथ ही मानसून की अक्षीय रेखा बिहार के बक्सर और झारखंड के बोकारो होते हुए उत्तर पूर्वी बंगाल की खाड़ी की ओर जा रही है, जिससे बंगाल तट पर एक चक्रवाती सिस्टम बना है। इस वजह से बिहार के कई जिलों में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका बनी हुई है। मौसम विभाग का कहना है कि पटना, नवादा, गया, मुजफ्फरपुर, नालंदा, शिवहर, सिवान, पूर्वी चंपारण, भोजपुर, गोपालगंज और पश्चिमी चंपारण के लिए विशेष अलर्ट जारी किया गया है। इससे पहले सोमवार को पटना, गया, मुजफ्फरपुर, बक्सर, रोहतास, समस्तीपुर, छपरा, पूर्णिया और मधेपुरा में कहीं कहीं तेज तो कहीं कहीं हल्की बारिश हुई है, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिली है। बिहार में अब तक सामान्य से उनचालीस प्रतिशत ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। सोमवार को पटना में दिन भर बादल छाए रहे, हालाँकि बीच बीच में तीन चार बार धूप निकली। पूर्वी हवाएँ की वजह से लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिली है। अधिकतम तापमान चौंतीस डिग्री और न्यूनतम तापमान सत्ताईस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस दर्ज किए गए हैं। मंगलवार को अधिकतम तापमान चौंतीस डिग्री और न्यूनतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद जताई जा रही है। वहीं दोस्तों, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाढ़ के, बाढ़ से प्रभावित छह राज्यों के सीएम से बात की और नई तकनीक से नियंत्रण पर जोर दिया है। आपको बता दें कि पीएम मोदी ने बाढ़ से प्रभावित छह राज्यों के मुख्यमंत्रियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की है। पीएम मोदी ने कहा है कि बाढ़ जैसी कुदरती आपदाओं पर नियंत्रण के लिए नई तकनीक का इस्तेमाल होना चाहिए। बिहार के 16 जिलों में सत्तर लाख से ज़्यादा लोग प्रभावित हैं, जबकि असम में 45 लाख लोग प्रभावित हुए हैं। देश भर में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। यही वजह है कि भारी बारिश की वजह से बाढ़ ने तबाही मचा दी है। बाढ़ से आम जनजीवन पूरी तरह से प्रभावित हो चुका है। कई राज्यों में हालात लगातार बिगड़ रहे हैं। यही वजह है कि इन राज्यों का जायजा लेने के लिए मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्रियों से बातचीत की। पीएम मोदी ने इस दौरान वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए छह राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बातचीत कर वहां की स्थिति की जानकारी ली। बातचीत के दौरान पीएम मोदी ने कहा कि बाढ़ जैसी स्थितियों पर नियंत्रण के लिए अब नई तकनीक का इस्तेमाल करना होगा। इस बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी हिस्सा लिया। पीएम मोदी ने बाढ़ की स्थिति की समीक्षा के लिए छह राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ सोमवार को बैठक की। बैठक के दौरान देश के इन छह राज्यों में बाढ़ के चलते हो रही परेशानी से निजात कैसे पाया जाए, इस पर खास तौर पर चर्चा हुई है। पीएम मोदी ने सभी केंद्रीय और राज्य एजेंसियों के बीच बाढ़ के पूर्वानुमान के लिए एक स्थायी प्रणाली और पूर्वानुमान और चेतावनी प्रणाली में सुधार के लिए नई तकनीक के व्यापक उपयोग के लिए बेहतर कोऑर्डिनेशन पर जोर दिया है। पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जिन छह राज्यों के सीएम से बातचीत उन बातचीत की, उनमें असम, बिहार, uttar pradesh, महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल प्रमुख रूप से शामिल है। आपको बता दें कि केरल, बिहार और मुंबई में भारी बारिश और बाढ़ के बाद हालात काफ़ी बिगड़ चुके हैं। पीएम मोदी ने मोदी से बातचीत में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन्हें प्रदेश की स्थिति से अवगत कराया। बिहार के 16 जिलों में 70 लाख से ज़्यादा लोग प्रभावित हुए हैं। वहीं असम में भी हालात काफ़ी ख़राब हैं। 30 जिलों में 45 लाख से ज़्यादा लोग प्रभावित हो चुके हैं। पीएम मोदी ने से बातचीत के दौरान महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने भी मुंबई और महाराष्ट्र में भारी बारिश और कुदरत के कहर को लेकर जानकारी दी। आपको बता दें कि इस दौरान केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों की टीम भी इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हिस्सा लिया। दोस्तों, आपको बता दें कि पहाड़ों पर हो रही लगातार भारी बारिश के कारण उत्तराखंड के कई जिलों में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। भारी बारिश से बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। जगह जगह दरकते पहाड़ और भूस्खलन ने लोगों को घर छोड़ने पर मजदूर मजबूर कर दिया है। यहाँ बरसाती नदी नाले उफान पर हैं, मंदिर डूब गए हैं, नालों का पानी लोगों के घरों के अंदर होकर बह रहा है। रुद्रप्रयाग में बादल के फटने से तबाही मच गई। पानी के तेज बहाव के कारण कई घर बह गए हैं, सड़कें टूट गई। यहाँ सिरवाड़ी गांव में सोमवार की सुबह बादल फट गया, जिसके बाद अचानक आए पानी का सैलाब ने सब कुछ बर्बाद कर दिया है। देखते ही देखते कई घर तबाह हो गए हैं, बचे घरों में मलबा घुस गया, खेती बर्बाद हो गई। यहाँ गांव वालों के पास पैदल चलने की जगह भी नहीं बची। लोगों में भय व्याप्त हो गया है। खौफ में लोगों ने अपने घरों को खाली कर दिया है और दूसरे स्थानों पर चले गए हैं। पिथौरागढ़ जिले और धारचूला में लगातार बारिश और भूस्खलन के कारण दो स्थानों पर कैलाश मानसरोवर यात्रा रूट बंद हो गए हैं। ट्रैफिक मूवमेंट रुका हुआ है। मार्ग को साफ करने के लिए ऑपरेशन चल रहा है। बाहरी इलाके से इस गांव का कनेक्शन भी टूट गया है। गांव को अन्य दूसरे गांव से और शहर से जोड़ने वाली सड़क क्षतिग्रस्त हो गई है। मजबूरन लोग घरों में कैद हो गए हैं। उत्तराखंड के रामनगर से 30 किलोमीटर दूर पाटकोट गांव में बारिश ने आफत मचा रखी है। यहां लगातार हो रही बारिश से बरसाती नाले में एक बाइक सवार बह गया। हालांकि किस्मत ने बाइक सवार का साथ दिया। वहाँ के लोगों ने उसको तुरंत मदद करके गहरी खाई से जाने से रोक दिया। उत्तराखंड के संकरी तालुका में लोग उफनती नदी को जान पर खेलकर पार कर रहे हैं। खतरा इतना है कि एक लकड़ी के सहारे नदी पार कर रहे लोगों के पाँव फिसलने, फिसलते ही जान जा सकती है। अब दोस्तों महाराष्ट्र राज्य के मौसम की बात करें तो मौसम विभाग का कहना है कि इस सप्ताह मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र के ज़्यादातर हिस्सों में बहुत अच्छी बारिश की संभावना नहीं है। इन भागों में बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी कम होगी। हालाँकि रुक रुक कर हल्की बारिश कुछ इलाकों में होती रहेगी। उत्तरी मराठवाड़ा और उत्तरी मध्य महाराष्ट्र के जिलों में एक दो बार भारी बारिश भी हो सकती है। मुंबई सहित कोंकण, गोवा में पूरे सप्ताह मध्यम से भारी बारिश जारी रहने की संभावना है। इसी तरह से विदर्भ के सभी जिलों अकोला, अमरावती, भंडारा, बुल्ढाना, चंद्रपुर, गढ़चिरौली, गोंदिया, नागपुर, वर्धा, वाशिम, यवतमाल में अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है। इन भागों में अधिकांश दिन में बारिश होंगी। 16 अगस्त से महाराष्ट्र के कई भागों में बारिश की गतिविधियाँ एक बार फिर बढ़ सकती हैं। उम्मीद कर सकते हैं कि मराठवाड़ा के कई जिलों औरंगाबाद, बीड़, हिंगोली, जालना, परभणी, लातूर, उस्मानाबाद, नांदेड़ में भी बारिश बढ़ेगी। साथ ही मध्य महाराष्ट्र में नासिक से लेकर पुणे, सांगली, सतारा समेत कई जिलों में बारिश 16 अगस्त से बारिश बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। दोस्तों, मौसम की जानकारी देने वाली स्काई मेट एजेंसी के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान तटीय कर्नाटक, केरल और दक्षिणी कोंकण गोवा में मध्यम से भारी बारिश की संभावना जताई गई है। कुछ स्थानों पर मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी और मध्य भागों, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान और गुजरात के पूर्वी क्षेत्रों में भी हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश के पश्चिमी और मध्य भागों, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, गुजरात के पूर्वी क्षेत्रों में भी हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश के आसार हैं। पश्चिम हिमालय राज्यों punjab, haryana, दिल्ली, madhya pradesh, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, विदर्भ, आंतरिक कर्नाटक, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, ओडिशा, गंगेय पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश होने का अनुमान जताया जा रहा है। सौराष्ट्र और कच्छ, रायलसीमा और तमिलनाडु में भी छिटपुट जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है।
बीते 24 घंटों की बात करें तो कर्नाटक और केरल के ऊपर मानसून सक्रिय रहा, जिससे इन क्षेत्रों में भारी से अति भारी बारिश जारी रही। कोंकण, गोवा, तेलंगाना, विदर्भ, पूर्वी madhya pradesh, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, गुजरात के कुछ हिस्सों और लक्षद्वीप में सक्रिय मानसून के चलते मध्यम से तेज बारिश दर्ज की गई है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, punjab, haryana, उत्तर पश्चिमी और बिहार, राजस्थान, madhya pradesh के शेष हिस्सों, सौराष्ट्र और कच्छ, पश्चिम uttar pradesh, दिल्ली एनसीआर, गंगीय पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, आंतरिक tamilnadu, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, शेष पूर्व उत्तर भारत स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हुई है, जबकि पूर्वी uttar pradesh, बिहार, झारखंड, आंतरिक कर्नाटक, मराठवाड़ा और रायलसीमा में भी कुछ स्थानों पर हल्की बारिश देखने को मिली है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मौसम से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको दे दी गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी ताज़ा मौसम की जानकारी मिल जाए। जय हिंद, धन्यवाद।